नमस्कार आप देख रहे हैं One India Hindi और मैं हूँ अंके भारत की स्टारिश क्वास खिलाडी दीबिका पल्लीकल जकार्ता में खेले जा रहे एशियन गेम्स के साथवे दिन महिला सिंगल्स वर्ग में कांज पदक अपने नाम करने में सफल रही ये भारत का साथवे दिन का पहला पदक है महिला को मलेशिया आई धुरंदर और दुनिया की पूर्व नमबर एक खिलाडी निकोल डेविड ने समी फाइनल में तीन शून्य से हराया भारती खिलारी ने जपान की काबायाशी मिस्की को क्वाटर फाइनल में तीन शून्य से हराया था वहीं समी फाइनल में हारने वाले दोनों खिलारियों को पदक मिलता है दीपिका से सभी को स्वन पदक की उमीद थी लेकिन वो मलेशिया की डैविट निकोल की चुनोती से पार नहीं पासकी एंचियोन में हुए पिछले एशियन गेम्स में भी दीपिका ने कांस जीता था आपको बता दें कि दीपिका के अलावा सौरव घोशाल और जोशना चिनप्पा भी अपने अपने सिंगल सिस परधाओ के समी फाइनल में पहुचे थे तो भारत के श्वास में तीन पदक पक्के हैं जिसमें से एक कांस पदक उन्हें मिल गया है अब देखना ये बाकी होगा कि बचे हुए दो पदक सौरण पदक होते हैं या कांस या सिलवर फिल हाल इस वीडियो में इतना ही और खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ